Hi everyone, my name is shivansh bhasin. Welcome back to the channel the investrology. So guys, कल थर्सडे की एक्सपायरी है, हमें किस तरीके से ट्रेड लेना है, बिकॉज आज की मार्केट गैप अप खुली थी बट एक रेंज बाउंड सेशन था, कोई भी हमें एक अच्छा पॉजिटिव ट्रेड देखने को मिला नहीं है बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर। सो, कल की मार्केट डेफिनेटली एक मोमेंटम ट्रेड शायद हो सकती है, there is a higher chance कि कल भी मार्केट साइडवेज रह सकती है, तो वो चीज़ हमें चेकआउट करनी है। इसके अलावा कल ही मैंने आप लोगों को तीन स्टॉक्स बताए थे आज की बाय के लिए, वो उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस दी है। तीन स्टॉक्स मैं और लेकर आया हूँ, जिसमें से एक ऑलरेडी मैं Telegram पे as a B T S T trade दे चुका हूँ, तो मेक श्योर आप मुझे Telegram पे फॉलो कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन पे लिंक है एंड वहाँ पर आपको सारे अपडेट्स मिल जाएंगे। तो एक बार चलते हैं अपने ट्रेडिंग सेटअप की तरफ और देखते हैं कि ऑप्शन डाटा में क्या दिखा रहा है, ओपन इंटरेस्ट में क्या चेंज आया है एंड किस तरीके से हम मार्केट को ऑब्जर्व कर सकते हैं कल के लिए। चलते हैं अपने ट्रेडिंग सेटअप की तरफ। ओके, सो हम लोग अपने ट्रेडिंग सेटअप की तरफ आ चुके हैं। हम लोगों ने निफ्टी का चार्ट ओपन कर लिया। कल जो हम लोगों ने डिस्कशन करी थी, मोस्ट प्रोबेबली एक गैप अप ओपनिंग हमें देखने वाली है, क्योंकि इन्फ्लेशन का डाटा थोड़ा अच्छा आया था। इसके अलावा आज मोस्ट प्रोबेबली शायद यूएस पे फेड का रेपो रेट के ऊपर बात होने वाली है, almost I think fifty basis points शायद बढ़ सकता है, तो वो एक मोमेंटम रह सकता है जो डिवाइड डिराइव कर सकता है कल की मार्केट को। इसके अलावा हम लोगों ने जो बात करी थी दैट इज़ कि अगर इसके ऊपर एक क्लोजिंग आती है और वो सस्टेन कर रहा होता है तो डेफिनेटली एक मोमेंटम आ सकता है। अब हुआ क्या, let me open a five minutes time frame and on a five minutes time frame एक शुरुआत में थोड़ी सी गिरावट आई, हम इसे एज अ प्रॉफिट बुकिंग कह सकते हैं, बट अगेन एक मोमेंटम स्टार्ट हुई, बट वो भी चीज़ निकल गई एंड कुछ टाइम बाद ही जितनी मोमेंटम I exactly at the same time of period के अंदर वो मोमेंटम फिनिश हो गई। अगेन एक मोमेंटम करी बट वो मोमेंटम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं रही, बट ब्रेकडाउन हमें देखने को मिला एंड सेम चीज़ फॉलो होती रही। सो मार्केट अभी ऊपर लेवल पे थोड़ा सा डाइसी फील कर रहा है एंड 18,700 से 18,650 का जो लेवल है वो थोड़ा सा ही रेंज बाउंड और एक एज अ रेजिस्टेंस एक्ट कर रहा है, तो वो चीज़ हमें ज़रूर चेक करनी होगी। एक बार मैं आपको ओपन इंटरेस्ट का डाटा दिखा देता हूँ तो आपको और ज़्यादा क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कि ऑलमोस्ट आज भी seven eight lakh contracts call writers के एग्जिट करें, अनवाइंड करिए पोजीशन। कॉल राइटर्स ने एट लाख ओपन इंटरेस्ट का चेंज हमें देखने को मिले नेगेटिव, दैट मीन्स कि अनवाइंड करिए, दैट मीन्स कि जो भी ऊपर के 18,600 के जो भी कॉल राइटर्स थे जो सोच रहे थे इसके ऊपर नहीं जा सकता या इसके ऊपर एक्सपायरी नहीं हो सकती है, वो लोग एग्जिट कर रहे हैं। That means there is a higher chance और हायर प्रोबेबिलिटी कि कल 18,600 के ऊपर एक क्लोजिंग देखने को मिल सकती है। ठीक है, इसके अलावा आप नीचे देख सकते हैं कि 18,500 से लेके 18,600 तक सारे के सारे कॉल राइटर्स डिक्लाइन कर अनवाइंड कर रहे हैं, बट साथ में Seventeen thousand, eighteen thousand five hundred से लेके 18,600 तक पुट राइटर्स भी हल्के हल्के अनवाइंड हुए हैं, which is not a good sign. That means कि मार्केट साइडवेज रह सकती है, स्क्वीज कर सकती है। अगर आइदर साइड ब्रेकआउट आता है या ब्रेकडाउन आता है तो वो शार्प मोमेंटम में कवर अप हो सकता है, ठीक है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हैवी पुट राइटर्स पोजीशन बनी है 18,650 पे। दैट मीन्स कि 18,600 होल्ड करने की कोशिश कर सकती है मार्केट, वो चीज़ हमें चेक करनी है। इसके अलावा बैंक निफ्टी एक बार मैं आपको शो करके दिखा देता हूँ। एंड, uh, या so on bank Nifty let me open a one hour time frame for you. On a one hour time frame आप देख सकते हैं कि एक राइजिंग वेज के ऊपर, राइजिंग वेज पैटर्न पे ही ये पर्टिकुलर इंडेक्स काम कर रहा है। And on 30 minutes time frame आप एक्ट कर सकते हो ये किस तरीके से बिहेव कर रहा है। एक ब्रेकआउट आता है, after that it create a bullish flag and pole pattern and it gave a very good breakout, एक रैली अच्छी आई। आफ्टर दैट एक सिंपल इंपल्स मूव आई, अब ये दोबारा एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। अगर कल ब्रेकआउट आता है ऑलमोस्ट 44,100 के ऊपर तो एक मोमेंटम आ सकता है जो कि ऑलमोस्ट वहां से 150 से 200 पॉइंट की रैली भी कर सकता है, वो चीज़ हम चेक कर सकते हैं। But let me just draw this line for you, अगर ये लेवल ब्रेक होता है that means we can say कि अगर आज का लो भी ब्रेक होता है और अगर उसके नीचे क्लोजिंग देखने को मिलती है 15 मिनट्स की कैंडल का भी, तो हम एज्यूम करके चल सकते हैं कि 43,800, 43,850 के टारगेट्स भी ऑन अ लोअर लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। अभी एक बात याद रखिएगा, अभी तो मार्केट एक अप ट्रेंड के अंदर है, it's continuously making higher highs and higher lows. And अगर मैं वेव की बात करूँ तो 1 2 3 एंड ऑलमोस्ट 3 एंड फोर्थ वेव अभी तक बनी नहीं है, तो वी कैन इमेजिन, अ, कि यहाँ तक एक फॉल आ सकता है और उसके बाद एक अच्छी रिकवरी आ सकती है। सेकेंड चीज़ की एक राइजिंग वेज पैटर्न में ये काम कर रहा है, तो मोस्ट प्रोबेबली जो इसके टारगेट्स होते हैं, जो इसकी मूव होती है वो डाउन ट्रेंड ब्रेकडाउन में होती है, ना कि एक ब्रेकआउट पे होती है। तो दो तीन फैक्टर्स हैं जो हमें स्टडी करने पड़ेंगे। जैसे ही लाइव मार्केट ओपन होगी उसके बेसिस पे जो चल रहा होगा वहां पर ट्रेड ले सकते हैं। मैं एक बार आपको इसका भी ओपन इंटरेस्ट का डाटा दिखा देता हूँ। या आप चेक कर सकते हो कि ऑलमोस्ट 43,500 से लेके 43,900 तक सारे के सारे कॉल राइटर्स ने अपनी पोजीशंस को अनवाइंड करना स्टार्ट करा है। एंड पुट राइटर्स ने पोजीशन नहीं बनाई है। याद रखिएगा कि पुट राइटर्स ने अपनी पोजीशन नहीं बनाई है, that means they are not thinking कि मार्केट ऊपर सस्टेन करेगा, बट कॉल राइटर्स बिलीव कर रहे हैं कि मार्केट ऊपर करेगा। सो दैट मीन्स कि buyers are not that much active, but जो सेलर्स हैं वो थोड़ा बहुत अनवाइंड कर रहे हैं, ठीक है। वो चीज़ हमें फोकस में रखना है। इसके अलावा 44,000 में हैवी पोजीशंस बनी हुई हैं, 44,100 से लेके 44,700 तक हैवी कॉल राइटर्स एक्टिव है। मतलब ऊपर रेजिस्टेंस ही रेजिस्टेंस, ऊपर जाना डिफिकल्टी है, नीचे जाना की पॉसिबिलिटी बढ़ सकती है अगर मार्केट गैप डाउन या नीचे जाना स्टार्ट करती है, तो ये चीज़ भी हम फैक्टर इन कर सकते हैं। सो बैंक निफ्टी में कल अगर गैप अप होता है, सस्टेन करता है तो, तो अपसाइड की बात कर सकते हैं, अदरवाइज हमें एक डाउन ट्रेंड दिख सकता है, ये चीज़ हम चेक करेंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम लोग कुछ स्टॉक्स की।
तो सबसे पहला स्टॉक जो मैं लेकर आया हूँ that is Linde India. And ये पर्टिकुलर स्टॉक मैं बहुत बार आप लोगों को I think they चुका हूँ और अच्छे रिजल्ट्स भी इसने दिए हैं। अभी एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न के अंदर ये वर्क कर रहा था बहुत टाइम से एंड इवेंचुअली अब ये ब्रेकआउट देने की तैयारी कर रहा है। It created a double bottom as well. ये एक थोड़ा रेजिस्टेंस साइड है बट I personally think कि इसका भी ब्रेकआउट आ जाएगा। एंड अभी सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न का आज तो इसने डेफिनेटली ब्रेकआउट दिया है। Let me show you on a hourly time frame. यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कि after a very good impulse move it created a bullish pennant pattern and इस पेनेंट पैटर्न का ब्रेकआउट दिया। वॉल्यूम, मार्केट वॉल्यूम प्रोफाइल का अगर इंडिकेटर का यूज करें तो हैवी वॉल्यूम्स इसी लेवल्स पे थी जिसके ऊपर जाके इसने क्लोजिंग करी है, which is a very good sign. अभी ट्रेड कर रहा है thirty two hundred and sixty five rupees के आसपास। अगर ये गैप, अगर ये थोड़ा सा डिप भी देता है टेन फिफ्टीन रुपीज़ का, तब भी हम इसे बाय कर सकते हैं। इसके जो मैं टारगेट से जूम करके चल रहा हूँ that is around thirty three hundred and twenty rupees का। सो इसको एज अ वॉच लिस्ट लेकर चल सकते हो, ऐड कर सकते हो अगर कम लेवल्स में मिलता है, और बाय भी कर सकते हो। मैंने already as a B T S T trade ये पर्टिकुलर स्टॉक दे रखा है। अब बात करते हैं अपने सेकंड स्टॉक की, that is we guard. सो एक बार वी गार्ड में ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। Let me open a weekly time frame for you first of all. So ना वीकली टाइम फ्रेम आप चेक कर सकते हो कि एक बहुत अच्छा हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना है जिसका ये ब्रेकआउट दे चुका है। इस पर्टिकुलर लेवल को let's ignore this for a moment, ठीक है, या आप इस रिजेक्शन को या फिर इस फॉल्स ब्रेकआउट को एज अ रिमूव कर सकते हैं, बट आप चेक कर सकते हैं कि जो भी क्लोजिंग हुई है वो इस ब्लैक कलर की लाइन के नीचे ही हमें देखने को मिली है। ऑलमोस्ट मई 2021 से डेढ़ साल से ऊपर हो चुका है। एंड यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कि आज फाइनली इसके ऊपर जाके इसने क्लोजिंग दी है and a proper head and shoulder pattern. Second thing is कि आप देख सकते हो कि कुछ पास्ट फ्यू वीक से बहुत बड़े बड़े रिजेक्शन हमें यहाँ पर देखने को मिल रहे थे। आप देख रहे हो रिजेक्शन आ रहे हैं, बट फाइनली ये बार बार ऊपर जा रहा था, which is कि यहाँ पर मोमेंटम अभी भी बाकी है। बायर्स अभी भी एक स्ट्रॉन्ग होल्ड रखते हैं और वो अभी भी इंटरेस्ट दिखा रहे हैं कि ब्रेकआउट होगा और एक अच्छी मोमेंटम देखने को मिल सकती है। So make sure to watch V Guard. अभी अराउंड टू सेवेंटी रुपीज़ के आसपास चल रहा है, ब्रेकआउट दे चुका है। I personally think कि ये टू एटी एट से टू नाइन्टी रुपीज़ के टारगेट्स भी दिखा सकता है और भी ऊपर जा सकता है, बट मेक श्योर कि इंट्राडे में अगर कल ट्रेड मिलता है तो आप इसे ले सकते हो और ये अच्छे रिजल्ट्स दिखा सकता है। अब बात करते हैं अपने थर्ड स्टॉक की। तो गाइस हमारा third stock is Eicher Motors. Eicher Motors को अगर मैं स्टडी करूँ ना तो बहुत अच्छा पर्टिकुलर स्टॉक है और अच्छे रिजल्ट्स दे सकता है। आप देख सकते हो कि कंटिन्यूसली, वीकली चार्ट्स के अंदर कंटिन्यूसली 2022 मार्च से ही एक अप ट्रेंड के अंदर है और बहुत सिस्टमैटिक वे पे ऊपर जा रहा है, यानी कि बड़ी बड़ी मूव्स दे रहा है, सस्टेन करता है फिर ब्रेकआउट आता है, फिर सस्टेन एंड फिर ब्रेकआउट आता है। After a very good move यहाँ पर it created a double top type of scenario, but मैं इसको अभी के लिए इग्नोर करना चाहूंगा। एक थ्री, uh, ब्लैक हेड कैंडल्स हमें देखने को मिली, after that a very good pause. यहाँ पर हमने देखा एक इनसाइड कैंडल थी, after that a breakdown of this particular inside candle, that means कि एक कंटिन्यूस फॉल हमें देखने को मिलना चाहिए।
बट हुआ क्या है, एक रिजेक्शन यहाँ पर एक हैमर कैंडल हमें देखने को मिली, एक नेक्स्ट हैमर कैंडल देखने को मिली जो सस्टेन करी ऑन हायर लेवल। एंड इसने एक फॉलिंग वेज पैटर्न का, जैसे अभी हमने एक राइजिंग वेज पढ़ा था जो कि नीचे ब्रेकडाउन देता है, ये फॉलिंग वेज है जो एक अपर साइड में ब्रेकआउट देता है। तो इसने एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया ना daily time frame, and I personally think एक अच्छे लेवल्स दिखा सकता है। एज वेल एज अगर आप स्टडी करोगे, it created a 1 2 3 4 5 wave. अब यहाँ पे A B C D pattern बन रहा है, दैट इज ए जो कि इस लेवल के ऊपर होगा and B and C. So ये एक अच्छी मोमेंटम दिखा सकता है with in a few weeks और अ मंथ। ये ऑलमोस्ट 3800 रुपीज तक भी जा सकता है। तो मेक श्योर आप इसे एज अ स्विंग ट्रेड भी लेकर चल सकते हो। Stop loss is below this particular level which is very low, ठीक है, ऑलमोस्ट 100 एंड 120 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस है, but targets are very good and promising targets. So make sure to watch this particular stock as well. So have a good day guys. I think आप लोगों को कुछ समझ में आया होगा। एंड मैं एक चीज़ और इंट्रोड्यूस करने वाला हूँ, अम, जो भी मैं स्टॉक्स आप लोगों को देता हूँ अगर वो ऑप्शन के अंदर होंगे तो हम उनकी स्ट्रैटेजीज भी बिल्ड करने की कोशिश करेंगे कि हम किस लेवल पे उसका ऑप्शन बाय कर सकते हैं, किस टारगेट पे हम अपने ऑप्शन को एग्जिट कर सकते हैं। कि आप ऑप्शन ट्रेडिंग का फ्यूचर्स पे तो आप कर सकते हो, सॉरी इंडेक्स ऑप्शंस तो आप कर सकते हो, प्लस साथ में स्टॉक ऑप्शन पे भी हम काम कर पाए। तो मैं कल से वो चीज़ रेडी रखूंगा, तो मेक श्योर आप हमें फॉलो जरूर करिए, सब्सक्राइब करिए। Have a good day guys, मैं मिलता हूँ आप लोगों से कल की वीडियो में। Bye bye.